गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करते हैं बीएससी सेकेंड ईयर के पेपर एडवांस कैलकुलस की, जो सेकंड यूनिट हम पढ़ रहे थे उसका नेक्स्ट टॉपिक जो कि है Maxima And Minima. उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट। तो पूर्व कक्षा में जो हम ट्वेल्थ क्लास तक की जो बात करते हैं, ट्वेल्थ कक्षा में हमने y बराबर एफ एक्स के उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट के बारे में पढ़ा है। किसी भी फलन y बराबर एफ एक्स जो कि एक चर वाला फलन है, इसके उच्चिष्ट और निम्निष्ट होने के लिए माना कि x बराबर c पर, जहाँ पर c जो है दिए गए अंतराल का कोई बिंदु है, x बराबर c पर हमें उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट की जांच करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एफ डैश सी बराबर शून्य होने पर इसका द्वितीय अवकलज निकालते हैं, और यदि द्वितीय अवकलज f dash c greater than zero होता है तो फलन एफ सी पर निम्निष्ट होगा, और यदि f double dash c less than zero हो तो सी पर फंक्शन का मान उच्चिष्ट होता है। ये हम पूर्व कक्षा में पढ़ चुके हैं कि यदि एक चर वाला फलन हो, उसके उच्चिष्ट और निम्निष्ट होने के लिए जो आवश्यक वह पर्याप्त प्रतिबंध है वह x बराबर c, जहाँ पर c दिए गए अंतराल ए बी का कोई अवयव है, इस बिंदु पर जो प्रथम अवकलज है वो शून्य होना चाहिए। शून्य होने पर हमें चरम मान प्राप्त होता है और वह चरम मान उच्चिष्ट होगा या निम्निष्ट होगा, अर्थात स्थानीय उच्चिष्ट और स्थानीय निम्निष्ट की बात हम कर रहे हैं। तो स्थानीय उच्चिष्ट होगा यदि द्वितीय अवकलज एफ डबल डैश सी ऋणात्मक प्राप्त होता है, और यदि द्वितीय अवकलज धनात्मक प्राप्त होता है तो उस केस में सी पर हमारा जो फलन होता है वह निम्निष्ट प्राप्त होता है।
आज हम बात करेंगे बीएससी द्वितीय वर्ष के लिए, जहां पर Maxima और Minima ऐसे फलनों के लिए हम ज्ञात करेंगे जो कि एक चर का फलन नहीं है, अपितु वरन दो चरों का फलन है। दो चर हमारे स्वतंत्र चर दिए हुए हैं, उस पर हम फलन की बात करते हैं। इससे पहले पूर्व में पढ़ी हुई कक्षा में हम यह भी देख चुके हैं कि y बराबर एफ एक्स पर फलन वर्धमान होता है। Y बराबर एफ एक्स जो है फलन वह वर्धमान होता है यदि f dash x greater than zero हो और ह्रासमान होता है यदि f dash x less than zero हो। अर्थात कोई भी फलन वर्धमान कहलाता है यदि x के बढ़ने पर y का मान भी बढ़ता है तो वह वर्धमान है, और यदि x के बढ़ने पर y का मान घटता है, अर्थात इसे हम ऐसे समझ सकते हैं, ये x और ये y है, x के बढ़ने पर y का मान भी बढ़ रहा है तो ये एक वर्धमान फलन है। और यदि x के बढ़ने पर y का मान घटता है तो ये एक ह्रासमान फलन होता है। अर्थात इस पर हम किसी एक बिंदु C पर स्पर्श रेखा खींचते हैं तो स्पर्श रेखा एफ एक्स अगर ये धनात्मक है, क्योंकि टेन थीटा का मान जो होता है वो ज़ीरो से नाइन्टी पर हमेशा बढ़ता है, तो ये वर्धमान फलन है। इसी प्रकार से जब ह्रासमान फलन होता है तो ये मोर देन 90 डिग्री एंगल होता है, और अधिक कोण होने पर 90 से अधिक पर जो टेन थीटा का मान है वो घटता है। तो ये एक d y by d x के ऊपर डिपेंड करता है। यदि एफ डैश एक्स धनात्मक है तो फलन वर्धमान होता है, और यदि एफ डैश एक्स ऋणात्मक होता है तो फलन ह्रासमान होता है। अब हम बात करते हैं दो चरों वाले फलनों की। दो चरों वाले फलन के लिए उच्चिष्ट और निम्निष्ट हम किस प्रकार से ज्ञात करते हैं, तो उससे पहले हम बात करते हैं दो चरों वाले फलन के चरम मान के लिए प्रतिबंध।
माना z बराबर f of x y के बिंदु a comma b के समीपवर्ती एक अन्य बिंदु a plus h b plus k, जहाँ h और k अति अल्प धनात्मक राशियाँ हैं, तब स्थानीय उच्चिष्ट की परिभाषा बात करते हैं हम। स्थानीय उच्चिष्ट के लिए यदि f of a b greater than हो f of a plus h comma b plus k, तो बिंदु ए कॉमा बी पर फलन एफ ऑफ ए बी स्थानीय उच्चिष्ट कहलाता है। स्थानीय, हाँ, उच्चिष्ट। इसी प्रकार से स्थानीय निम्निष्ट की परिभाषा है, यदि f of a b less than हो f of a plus h comma b plus k से, तो बिंदु ए बी पर फलन स्थानीय निम्निष्ट स्थानीय उच्चिष्ट और स्थानीय निम्निष्ट जो दोनों हमारे मान हैं, इन्हें हम चरम मान कहते हैं। दो चरों वाले फलनों के चरम मान अर्थात स्थानीय उच्चिष्ट और स्थानीय निम्निष्ट। इसके बाद किसी फलन, दो चरों वाले फलन के उच्चिष्ट और निम्निष्ट होने के लिए जो कसौटी है या जो आवश्यक व पर्याप्त प्रतिबंध है उसकी बात करते हैं। The criteria for extreme values of z बराबर एफ ऑफ एफ वाई। किसी फलन z equals to f of x y, जहाँ पर x और y जो है हमारे वो स्वतंत्र चर हैं और इन दोनों स्वतंत्र चरों पर हम फलन के उच्चिष्ट या निम्निष्ट की बात करते हैं, कसौटी की बात करते हैं। तो फलन z बराबर f ऑफ एक्स वाई के चरम मान f ऑफ ए बी होने के लिए आवश्यक एवं पर्याप्त प्रतिबंध है कि del f upon del x at the point A B equal to 0 and del f upon del y at the same point A comma B equal to also equal to 0। अर्थात बिंदु ए बी पर फलन जो है वह चरम मान को प्राप्त करेगा यदि del f by del x और del f by del y दोनों ही ए बी पर शून्य प्राप्त होते हैं, उनके आंशिक अवकलन करने पर हमें शून्य मिलता है तो यह चरम मान कहलाते हैं। यदि ये प्रतिबंध संतुष्ट होता है तथा द्वितीय क्रम के अवकलज, आंशिक अवकलज Del two z by del x square equals to r मान लें हम, जेड या एफ एक ही बात है। डेल टू जेड या f upon del x del y, इसे हम टी मान एस मान लें, और del two f upon del y square को हम टी मान लें। तब पहला, यदि R T minus S square greater than zero हो तथा आर ग्रेटर देन जीरो होने पर एफ ऑफ ए बी निम्निष्ठ कहलाता है या होता है। इसी प्रकार से यदि R T minus S square greater than zero हो तथा आर लेस देन जीरो हो तो एफ ऑफ ए बी उच्चिष्ट होता है। तीसरी क्राइटेरिया है, यदि R T minus S square less than zero हो तो बिंदु ए बी पर फलन चरम मान नहीं होता, अर्थात जो बिंदु है हमारा ए बी उस पर फलन का जो मान है उस फलन का मान यदि R T minus S square करने पर द्वितीय अवकलज जो है हमारे R T minus S square मतलब del two f upon del x square del two f upon del y square minus del two f upon del x del y square, इसका मान यदि शून्य से कम नेगेटिव प्राप्त होता है अर्थात हमें ऋणात्मक मान प्राप्त होता है, इस कंडीशन में हमारा जो बिंदु है ए बी उस बिंदु पर जो फलन है वह चरम मान को प्राप्त नहीं करेगा। चौथी कंडीशन है, यदि R T minus S square बराबर जीरो हो तो ये जो हमारी कसौटी है, ये जो हमारा क्राइटेरिया है वो फेल हो जाता है। इस तब इस स्थिति में जांच करना संभव नहीं होता और आगे पुनः जांच की जाती है। अर्थात ये क्राइटेरिया ही फेल हो जाता है यदि R T minus S square जो है वो शून्य प्राप्त होता है। इस प्रकार इस कसौटी के द्वारा ये जो हमारा आवश्यक व पर्याप्त प्रतिबंध है, इसके द्वारा किसी भी फलन z बराबर f ऑफ एक्स वाई, जो हमारा फलन है z बराबर f ऑफ एक्स वाई, इस फलन के उच्चिष्ट तथा निम्निष्ठ मान को ज्ञात किया जाता है। और कल हम इसके कुछ उदाहरणों की बात करेंगे। Thank you very much.